नमस्कार दोस्तों, मैं Vijay Kasana digital free Shiksha के YouTube चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। HSSC exam latest news. जी हाँ साथियों, HSSC की जो ग्राम सचिव, पटवारी और कैनल पटवारी का एग्ज़ाम दिसंबर में होगा या नहीं होगा, इसको लेकर कंफर्मेशन न्यूज़ आई है कि एग्ज़ाम पोस्टपोन होने वाला है या नहीं होने वाला। अगर आप इसके बारे में ज़्यादा जानने के लिए इंटरेस्टेड हैं तो वीडियो अंत तक ज़रूर देखें। और अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर विजिट कर रहे हैं या आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को भी दबा लें, क्योंकि हमारे चैनल पर हरियाणा की सभी प्रकार की भर्तियों से रिलेटेड जानकारी रेगुलर और सबसे पहले प्रोवाइड करवाई जाती है। चलिए अब देख लेते हैं आज की बड़ी खबर। साथियों, आज का सबसे बड़ा सवाल यही है कि ग्राम सचिव, पटवारी और कैनल पटवारी का एग्ज़ाम समय पर होगा या नहीं होगा। ये क्वेश्चन काफ़ी साथियों के कमेंट भी आ रहे हैं और ये क्वेश्चन इसलिए पूछा जा रहा है कि जो HPSC की भर्तियां हैं साथियों, इनमें धांधली के आरोप लगे हैं और HPSC के बड़े अधिकारी का इसमें गिरफ्तारी भी हुई है और उसको सस्पेंड भी कर दिया गया है। तो साथियों, अब बात ये उठ रही है कि HPSC की भर्तियों के बाद साथियों HSSC की भी कुछ भर्तियों के ऊपर आरोप लगे हैं। और साथियों दूसरा कारण ये है जिस कारण से लोगों के या स्टूडेंटों के दिमाग में ये ख्याल आ रहा है कि ग्राम सचिव, पटवारी और कैनल पटवारी का एग्ज़ाम समय पर होगा या नहीं होगा, कि HSSC ने मेल एसआई मेल एसआई भर्ती के डीवी में कुछ कैंडिडेट फर्जी पाए गए हैं। और ऐसी सूचना के बाद अब HSSC का कारण तो और कोई भी हो सकता है, लेकिन स्टूडेंट सोच रहे हैं कि इसी कारण से 21 और 22 नवंबर को एग्ज़ाम होने वाला था, वो HSSC ने पोस्टपोन किया है। लेकिन इसका रीज़न ये नहीं रहा साथियों, उनका और ही कोई कारण है ऑफिशियली। क्योंकि साथियों अगर HSSC का ऐसा कारण रहता कि मेल एसआई वाला या HPSC वाले मामले के कारण एग्ज़ाम पोस्टपोन हो रहे हैं, तो आगे आने वाले एग्ज़ाम भी पोस्टपोन होते जब तक ये प्रक्रिया पूरी नहीं हो जाए। लेकिन साथियों ऐसा कोई प्रोसेस नहीं है। आज चेयरमैन साहब ने बोल भी दिया है, हमने सुबह वीडियो बनाया था कि HSSC का कार्य सुचारू रूप से चल रहा है। और साथियों हमने ग्राम सचिव, पटवारी और कैनल पटवारी के लिए जो आपका सवाल था वो भी आगे रखा है और हमें स्टीक न्यूज़ मिली है साथियों। स्टीक न्यूज़ यही है कि आपका जो एग्ज़ाम है वो 26, 27 और 28 दिसंबर को ही होने वाला है। जी हाँ साथियों, ग्राम सचिव, पटवारी और कैनल पटवारी का एग्ज़ाम तय समय पर ही लिया जाएगा, जैसा कि HSSC ने नोटिस जारी कर रखा है। क्योंकि साथियों एच एस जिन साथियों के मन में चल रहा है कि ये एग्ज़ाम पोस्टपोन हो जाएगा, तो ये एग्ज़ाम पोस्टपोन नहीं होने वाला साथियों, जैसी हमें स्टीक न्यूज़ मिली है। तो साथियों इस क्वेश्चन के ऊपर काफ़ी डाउट और काफ़ी कमेंट आ रहे थे, इसलिए हमने आपका डाउट क्लियर करना सही समझा। इसलिए साथियों आप अपनी तैयारी जारी रखें और ऐसे ही अपडेट रेगुलर पाने के लिए चैनल के साथ बने रहें। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। वीडियो यहाँ तक देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।